हमने खबर का शीर्षक दिया है, जो आप पढ़े भी होंगे, कि गरीबों के देह पर दौलत का कंबल। आप सोच रहे होंगे निश्चित रूप से कि दौलत मतलब रुपया पैसा, जबकि ऐसी बात नहीं है। हाँ, यह बात जरूर है कि उस कंबल की खरीदी पैसे से ही हुई, दौलत से ही हुई, लेकिन चर्चा हम यहाँ पर garhwa निवासी युवा समाज सेवी सब प्रतिष्ठित व्यवसायी दौलत सोनी की कर रहे हैं, जिनके द्वारा अपने जन्मदिन के मौके पर गरीबों के बीच में कंबल का वितरण किया गया। हम आपको एक बात यहां पर बताएं, garhwa वह जिला है जहां लोग अपने जन्मदिन के मौके पर या अपने किसी परिजन के पुण्यतिथि के मौके पर गरीबों के बीच में जाकर के कुछ ना कुछ वितरण किया करते हैं, ब्लड डोनेट किया करते हैं, सदर अस्पताल में मरीजों के बीच फल वितरण किया करते हैं। यह परिपाटी पिछले कई सालों से चली आ रही है लगातार। हम यहाँ के अगर व्यवसायियों की बात करें, व्यवसायिक जिला है हमारे बार कहा करते हैं garhwa, यहाँ के व्यवसायी तो निश्चित रूप से अपने जन्मदिन के मौके पर, अपने बच्चे अपने परिजनों के जन्मदिन के मौके पर जरूर गरीबों के बीच में जाकर ही उस जन्मदिन को मनाते हैं। बहुत बड़ा कोई कार्यक्रम नहीं किया करते हैं, ज्यादा आडंबर नहीं किया करते हैं और उस पैसे को उस गरीब, उन गरीबों के बीच में जाकर ही खर्च किया करते हैं। लगातार हमने खबर में भी आपको कई बार दिखाया है कि यह परंपरा यहाँ पर चली आ रही है। आइए आपको हम दिखाते हैं। आप देख रहे होंगे दौलत सोनी के साथ साथ उनके कुछ मित्र हैं जो देर रात गरीबों के बीच में पहुंचे हैं और उनके तक कंबल पहुंचाया है, कंबल का वितरण किया गया वहां पर। वो गरीब जो इस कड़ाके की ठंड में एक अदद कंबल की आस जोहते हैं कि कोई हमारे बीच आता, हम तक कंबल दे जाता, ताकि इस कड़ाके की ठंड ठंड में हाड़ कपाते इस ठंड में हमें राहत मिलती। निश्चित रूप से उन्हें राहत मिलेगी। दौलत सोनी द्वारा उन्हें कंबल दिया गया, कंबल का वितरण किया गया, बच्चों के बीच चॉकलेट और ब्रेड का वितरण किया गया। तो एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी परंपरा है जो लगातार यहाँ लोग जीवंत रख रहे हैं। निश्चित रूप से सराहनीय कदम है। दौलत सोनी के इस कदम की हम निश्चित रूप से सराहना करेंगे कि अपने जन्मदिन पर कहीं पर कोई बड़ा कार्यक्रम ना करके, केक काट ना काट करके, कोई आयोजन ना करके, बल्कि वो गरीबों तक पहुंचे और उन तक कंबल का वितरण किया, उन्हें वो कंबल दिया जिस कंबल की आस, जैसा कि हमने बताया आपको कि लोग जोहते रहते हैं कि काश एक अदद हमने कंबल मिल जाता ताकि इस ठंड में हमें राहत मिलती। तो एक बार फिर हम कहना चाहेंगे कि दौलत सोनी के इस पहल की निश्चित रूप से हम सराहना करेंगे, क्योंकि वो गरीबों तक पहुंचे और अपने जन्मदिन के मौके पर उन तक कंबल पहुंचाया, जिस कंबल के सहारे वह इस कड़ाके की ठंड में अपनी इस सर्द रात में परिजनों के साथ, अपने लोगों के साथ उस कंबल के सहारे रात गुजारेंगे।